तो कैसे हैं आप सब, एक बार फिर स्वागत है आपके चैनल एम एन अचीवर पर। तो हम लोग क्लास अभी लेकर आए हुए थे पॉलिटी, राज्य व्यवस्था की क्लास चल रही थी, तो उसी को हम फिर से आगे की ओर पढ़ाते हैं, बढ़ते हैं धीरे से। तो आहिस्ता आहिस्ता धीरे से पढ़ते जाएंगे और आराम से हम लोगों की समस्याओं का हल होता जाएगा। और जो कुछ भी परेशानी हो, जो कुछ क्वेश्चन डाउट हो, तो आप लोग कमेंट करते रहिए, आपका जवाब मिलता रहेगा। उसके साथ ही क्या होती है कि हम ये भी बता दें कि क्या होगी, अभी थोड़ी परेशानियां होगी कि क्या होता है, कैसे बना। जब तक थोड़ा धीरे धीरे जब पढ़ते जाइएगा, एक बार अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, उस परेशानियां धीरे धीरे जितने अच्छे से पढ़ते जाइएगा आराम से, तो समस्याएं दूर होती जाएंगी। हर व्यक्ति को शुरुआती समय समय लगता है, धीरे धीरे अब टाइम किसी भी विषय को आप शुरुआती समय पढ़ते हैं, जो एक बार दो बार पढ़ चुके उसके लिए तो परेशानी नहीं होगी उतनी, लेकिन जो पहली बार पढ़ रहा है उसके लिए अधिक से अधिक परेशानी का सामना करना पड़ता होगा। लेकिन खैर छोड़िए, वो तो होते रहती है, हर का-, हर काम की शुरुआत में थोड़ी परेशानियाँ होती रहती है, हर चीज़ की पढ़ाई स्टार्ट किया जाता है परेशानियाँ होती रहती है, लेकिन हम लोग को निरंतर आगे बढ़ता रहना चाहिए। तो उसी के साथ हम लोग बात कर रहे थे कि जैसे कि हम लोग कि हमने पढ़ा था कि भारतीय, भारत का जो संविधान है वो क्या हुआ कि आज उन आज़ादी के बाद से ना, आज़ादी के बाद ही से ना बनने की प्रक्रिया थी, उसके पीछे बहुत सारी लंबी प्रक्रिया थी। मुख्य प्रक्रिया यह थी कि जब भारत गुलाम हुआ, हम उपनिवेश बना किसका, ब्रिटेन का, तो उपनिवेश बनने के, बनने के समय, उपनिवेश बनने के साथ उस समय भारत जब सोलह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी आई भारत में, तो उसके साथ ही वो अपने नियम कानून लेकर आई, और नियम के साथ साथ वो भी क्या लिख, जब <clears throat> जब क्या होता है कि अनेक प्रकार के, जब, जब देखते हैं कि सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट हमने पढ़ चुका था, अठारह सौ ते-, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट पढ़ चुके हैं, तो हम आज उसी तरह से आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं 1833 का चार्टर एक्ट। क्यों? आज उसी तरह हम, हमने ये भी बताया कि जो चार्टर एक्ट है, हमने जिस तरह से रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ा, रेगुलेट, रेगुलेटिंग एक्ट का जिस तरह से रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट, कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, उस समय क्या थी, भारतीय संविधान के विकास यात्रा शुरू हो चुकी थी। हम लोग कहें तो एक नियम बन चुका था, एक कानून बन चुके थे, एक अधिनियम बन चुका था। अब धीरे धीरे वही, वही कानून, वही अधिनियम धीरे धीरे विकास की प्रक्रिया में अग्रसर थी और जाकर आज़ादी के समय बनकर एक बड़ा संविधान हमारे सामने प्रस्तुत किया गया। तो जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 1833 का चार्टर एक्ट। तो 1833 का चार्टर एक्ट, चार्टर एक्ट जिस तरह से हमने देखा कि 1833 का चार्टर एक्ट, जैसा 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया, उसके तहत सत्रह चौहत्तर ईस्वी में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई कलकत्ता में, सर्वोच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय भी कहते हैं उसको, स्थापना की गई। उसके साथ ही हम लोग क्या किए, जब 1813 का चार्टर एक्ट आता है उसके तहत ब्रिटिश कंपनी के एक अधिकार को समाप्त भी किया जाता है, चाय और चीन को छोड़, चाय और चीन, चीन पर उसका एक अधिकार बना रहेगा। ईसाई मिशनरियों, ईसाई, ईसाई मिशनरी मतलब ईसाई धर्म के प्रचारक जितने भी थे, ईसाई मिशनरी जिसे कहा जाता था, उन्हें भी भारत, भारत में आने के आमंत्रित किया जाता है। तो, अ, क्या उसी तरह से आज हम पढ़ेंगे 1833 का चार्टर एक्ट। जो 1833 का चार्टर एक्ट था उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो उसका मुख्य उद्देश्य हम जानेंगे कि आखिर 1833 का चार्टर एक्ट लाने के पीछे का उद्देश्य क्या था। ब्रिटिश, ब्रिटिश कंपनी थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, 1833 चार्टर एक्ट क्यों लेकर आई? तो हम जानेंगे कि इसका उद्देश्य क्या था। इसका उद्देश्य यही था, पहला जानेंगे उद्देश्य। उद्देश्य यह था कि केंद्रीकरण पर हम कहेंगे कि केंद्रीकरण की, केंद्रीकरण की अवधारणा, केंद्रीकरण की अवधारणा। इसका मतलब यह हुआ कि जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत शक्तियों का जो विकेंद्रीकरण था, जैसे कि हमने बताया था भारत के अंतर्गत, भारत के अंतर्गत, भारत के अंतर्गत तीन प्रेसिडेंसियां थीं, तीन प्रेसिडेंसियां थीं, तीन प्रेसिडेंसियां थीं। एक था बंदर, एक था मद्रास, एक था मद्रास, एक था बंगाल, एक था मद्रास, कलकत्ता और बम्बई। तीन प्रेसिडेंसियां थीं और तीनों प्रेसिडेंसी की शक्तियां अलग-अलग थीं। लेकिन अब क्या किया गया कि 1833 में क्या किया गया, 1833 में, और उसी के साथ ही 1813 में भी कहा गया था कि जो कि केंद्रीकरण साथ साथ ही जो बंगाल और मुंबई प्रेसिडेंसियां हैं, चाहे हम लोग कहते हैं कलकत्ता प्रेसिडेंसी थी, वो चाहे मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी जो है वो कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अंतर्गत रहेगी, मतलब अधीन रहेगी। लेकिन अब 1833 में चार्टर एक्ट में कहा गया कि अब यहाँ पर केंद्रीकरण की अवधारणा दी गई कि पूर्ण शक्तियाँ क्या होगी, एक केंद्र में होगी, जहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या ही भारत की गवर्नर जनरल की अवधारणा आई। भारत की, भारत के चाहे की कहते हैं, भारत के गवर्नर जनरल की अवधारणा, गवर्नर जनरल की अवधारणा, मतलब ये कहा गया, पहले क्या था, बंगाल का गवर्नर जनरल था, पहले क्या थे, गवर्नर थे, उसके बाद गवर्नर जनरल आए, फिर अब क्या हुआ, भारत के गवर्नर जनरल आए। मतलब कि पूर्ण शक्तियाँ क्या हो गई, भारत के गवर्नर जनरल पर आश्रित हो गई। और ये भी कहा गया पूर्ण, यहाँ पर पूर्णतः एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। एक और था कि पूर्णतः, पूर्णतः एकाधिकार, एकाधिकार समाप्त कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। यहाँ पर समझने वाली ये बात है कि क्या किया गया कि 1833 के चार्टर एक्ट में केंद्रीकरण की अवधारणा, मतलब कि जब क्या थी, तीन प्रेसिडेंसियां थीं, कलकत्ता, बम्बई और मद्रास। तो तीन प्रेसिडेंसियां उससे पहले क्या थी, सभी प्रेसिडेंसियां अलग-अलग थे, उसके बाद उस प्रेसिडेंसियों की शक्तियां अलग-अलग थीं, हर के गवर्नर जनरल गवर्नर थे। अब उसके बाद क्या हुआ, अब कलकत्ता प्रेसिडेंसी जो थी, चाहे मद्रास और बम्बई, जैसे हम कहते हैं मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी थी, वो किसके अधीन हो गई, कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन हो गई। और उसके साथ ही अब यहाँ पर क्या हुआ, 1833 चार्टर एक्ट में क्या हुआ, केंद्रीकरण की अवधारणा। यहाँ पर क्या हुआ, भारत अब, अब क्या हुआ, किसी भी प्रेसिडेंसी के गवर्नर न होकर अब क्या होंगे, गवर्नर जनरल होंगे पूरे प्रेसिडेंसी के। पह-, प्रथम पहले गवर्नर जनरल कौन थे, पह-, भारत के पहले governor general Lord William Bentinck, Lord, Lord William Bentinck, ये क्या थे, पहले गवर्नर जनरल थे। और उसके साथ ही यहाँ पर यह भी कहा गया कि पूर्णतः एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। मतलब कि जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी, उस समय उसके पास एक एकाधिकार था। एकाधिकार के बाद क्या हुआ, अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के तहत उस एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, कर दिया गया। लेकिन उसका एकाधिकार जो था भारत, चीन और चाय, यह भी कहा चाय और चीन पर उसके अधिकार बने हुए थे। लेकिन 1833 के चार्टर एक्ट के तहत इसके एकाधिकार को पूर्णतः, पूर्णतः एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। मुख्य उद्देश्य यह थे कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया और इसके साथ ही यह भी कहा एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। और हमने क्या कहा, पूर्णतः एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। जब पूर्णतः एकाधिकार समाप्त किया गया, जैसे कि हमने क्या कहा, भारत के गवर्नर जनरल होते हैं, तो हम लोग कहते हैं कि जैसे कि गवर्नर जनरल जब हुए भारत के, तो इनसे पहले भी कोई कानून बना हुआ, तो पहले जो कानून बना था उस कानून को हम लोग नियामक कानून कहते हैं, नियामक कानून कहते हैं। और तथा जब इनके गवर्नर जनरल के बाद जो कानून बना, हम उस कानून को हम लोग क्या कहते हैं, एक्ट कहते हैं या अधिनियम कहते हैं। एक्ट कह सकते हैं हम लोग या अधिनियम कह सकते हैं, एक्ट या अधिनियम कह सकते हैं। बात समझ में यहाँ पर ध्यान गौर गौर देने वाली बात है कि क्या होता है कि जब गवर्नर जनरल, जब केंद्रीकरण की शक्ति आती है, जब भारत जब गवर्नर जनरल बनते हैं, जब शक्ति केंद्रीकरण होता है, तो गवर्नर जनरल से भारत के गवर्नर जनरल के पहले का बने पहले कानून, मतलब भारत के गवर्नर जनरल बनने से पहले के कानून, मतलब भूतकाल के कानून, तो उसे हम नियामक कानून कहते हैं। क्या कहते हैं? नियामक कानून कहते हैं। अब उसके साथ ही जब वो गवर्नर जनरल बनता है, उसके बाद जो शक्तियाँ आती है उसे हम क्या कहते हैं? अधिनियम कहते हैं, एक्ट कहते हैं। अब यह भी कहा गया जो गवर्नर जनरल है, गवर्नर जनरल को, गवर्नर जनरल को पूर्ण, पूर्णतः, पूर्णतः गवर्नर जनरल को पूर्ण भा-, ब्रिटिश भारत, ब्रिटिश राज्य के लिए, मतलब ब्रिटिश भारत राज्य के लिए बजट तैयार करने के लिए, ब्रिटिश भारत राज्य के लिए, के लिए बजट तैयार, क्या कह सकते हैं इसे, क्या किया गया, हमने कह सकते हैं गवर्नर जनरल को पूरे देश, पूरे राज्य के लिए, पूरे ब्रिटिश भारत राज्य के लिए एक बजट तैयार करने के लिए कहा गया। बजट, हम बजट के बारे में, जैसे कि भारत की जो बजट आने वाली है, फिर एक, एक फरवरी का लमसम लगता है कि एक फरवरी प्रस्तुत किया जाएगा, तो उस पर भी हम देखेंगे, चर्चा किया जाएगा करंट के रूप में, करंट एक अवधारणा लेकर करंट के रूप में। तो वहीं कहा गया जब गवर्नर जनरल की पूर्ण शक्तियाँ आई, गवर्नर जनरल क्या किया, पूरे भारत के लिए एक बजट बनाया, मतलब हम कह सकते हैं पूरे देश के लिए, मतलब हम यहाँ कह सकते हैं पूरे देश के लिए गवर्नर जनरल को पूरे देश के लिए, पूरे देश के लिए, देश के लिए क्या किया, बजट बनाया, बजट, बजट प्रस्तुत की, जिसमें क्या होता है, बजट वो चीज़ होता है जिसमें पूरे राज्य की आय और व्यय की, व्यय की सक, में, में, आय कितनी है, कितना खर्च करना है, कितनी, किस पर कितना खर्च करना है, शिक्षा पर कितनी खर्च करनी है, उसकी सब लेखा जोखा परीक्षण, प्रशिक्षण, परीक्षण हो रहता है, उसमें लिखित रहता है। और उसके साथ ही यह भी कहा गया यहाँ पर कि सिविल सेवा, सिविल सेवा में, सिविल सेवा में सिविल सेवा में खुली प्रतियोगिता, खुली प्रतियोगिता क्या किया गया? सिविल सेवा में जो सिविल सेवा थी उसमें यह धारणा आई कि क्या किया गया, सिविल सेवा में सभी लोगों के लिए खुली प्रतियोगिता का प्रस्थान किया गया। कोई भी लोग इस प्रतियोगिता को दे सकते हैं और सिविल सेवा का पद स्थाप अपना ग्रहण कर सकते हैं। तो उसी तरह से जैसे कि हमने पिछली बार बताया था कि उन्नीस सौ उन्नीस में क्या लमसम याद जहाँ तक हो, तो उस समय क्या हुआ था, जैसे कि सुभाष चंद्र बोस ने भी सिविल सेवा की परीक्षा क्रैक किए हुए थे। और उसके साथ ही यहाँ पर यह भी कहा गया कि एक एक विधि कानूनी बनाया गया, एक विधि समिति भी बनाई गई। तो ये भी हम कह सकते हैं कि यह भी कहा गया कि किसी भी व्यक्ति के साथ अगर क्या होता था कि इसका एक अधिनियम लाया गया, एक एक्ट लाया गया कि किसी भी व्यक्ति के साथ, किसी भी व्यक्ति के साथ जाति, धर्म, लिंग, जन्म स्थान या देश के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा उसके पदों के साथ। ये मतलब कि यह समझ लीजिए किसी व्यक्ति के साथ जन्म के आधार पर पद का आवंटन नहीं किया जाएगा, बल्कि उसके अंदर क्षमता के साथ, उसके अंदर शक्तियों के साथ, उसके योग्यता के अनुसार ही पदों का आवंटन किया जाएगा। यह एक एक्ट लाया गया, पदों का आवंटन योग्यता के अनुसार। हम लोग कह सकते हैं पदों का आवंटन, पदों का आवंटन, आवंटन योग्यता, योग्यता के अनुसार। यह यह समझने वाली बात है कि जब पदों का आवंटन किया गया किसके अनुसार, योग्यता के अनुसार, न कि किसी जन्म स्थान, लिंग या राज्य या देश के आधार पर। इससे क्या हुआ, लेकिन ये तो एक कानून एक्ट तो लाया गया, लेकिन एक बन ना सका। क्यों? इसके अंदर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा, कोर्ट ऑफ, ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा, ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा, डायरेक्टर्स द्वारा इसका विरोध किया गया। क्या किया गया? इस एक्ट को, इस जो जिस एक्ट को लाया गया था, पदों का आवंटन योग्यता के अनुसार इस एक्ट को लाया गया था, board of court of directors द्वारा इसे विरोध किया, इसका इस एक्ट का विरोध किया गया, जिसकी वजह से इस एक्ट को खारिज कर दिया गया। और इसके साथ ही भारत, भारत में दास प्रथा पर विधि बनाया गया, मतलब कि दास प्रथा, दास प्रथा पर, दास प्रथा पर विधि का निर्माण, दास प्रथा पर विधि का, विधि का निर्माण।
यह कहा गया कि दास प्रथा के, दास प्रथा पर क्या किया गया, विधि बनाया गया। दासता के लोग जूझ रहे, उनको उनके जीवन के अधिकार को समझा गया, उसके, इसके विरोध में एक विधि बनाया गया, किसी भी व्यक्ति को एक दास न रखने की, उसके एक मौलिक अधिकार। और हम लोग कहते हैं एक दास के रूप में किसी व्यक्ति, एक चाहे एक इंसान के रूप में, एक मनुष्य के रूप में हर व्यक्ति का एक अधिकार है कि वो एक स्वतंत्र जीवन जिए। तो वह देखते हुए, इस परिप्रेक्ष्य को देखते हुए क्या किया गया, दास प्रथा को, दास प्रथा पर क्या किया, विधि का निर्माण किया गया। तो ये कहता है हमारा चार्टर एक्ट। और उसके साथ ही अब क्या किया, एक विधि आयोग का गठन किया गया। विधि आयोग, विधि आयोग का गठन, विधि आयोग गठन, विधि आयोग गठन किया गया लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में। लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में क्या किया गया, एक विधि आयोग का गठन किया गया लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में। अब यहाँ तक ये हमारा कहता है 1833 का चार्टर एक्ट। अब समझने वाली बात क्या क्या, देखिए हमने क्या कहा 1833 चार्टर एक्ट में, केंद्रीकरण की अवधारणा। मतलब कि हमने क्या कहा कि जब क्या थी, जब शुरुआत में जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, उस समय क्या था कि उस समय तीन मतलब कि उस समय तो राजतंत्र था। धीरे धीरे क्या होती है, अपनी शक्तियाँ धीरे धीरे शक्तियाँ बढ़ती जाती है, जिसकी वजह से उसकी शक्तियों का एक शक्ति अधिक हो जाने से वो क्या होता है कि उसके अंतर्गत नागरिक और सैन्य शक्तियाँ दोनों उसमें विद्यमान हो जाती है। किसके अंदर, ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर होता है। तब क्या होता है, जब उसका, जब वो, जब राजतंत्र कमजोर पड़ने, राजा जब कमजोर पड़ने लगते हैं तो उसकी शक्तियाँ अधिक सामने एक शक्तिशाली बनकर सामने आती है। जब क्या होता है, वो धीरे धीरे शक्तियाँ बढ़ती जाती है तो भारत को क्या करती है, तीन उसका जब क्षेत्र अधिक विस्तार हो जाता है तो भारत को क्या करता है, East India Company, British East India Company क्या करती है, भारत को तीन, तीन प्रेसिडेंसियों को में अलग अलग तीन प्रेसिडेंसियों को क्षेत्र, तीन प्रेसिडेंसी के रूप में क्षेत्रों को आवंटन कर देती है, जिसे हम एक प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी कहते हैं, एक प्रेसिडेंसी को बम्बई प्रेसिडेंसी कहते हैं, एक प्रेसिडेंसी को मद्रास प्रेसिडेंसी कहते हैं। अब हर प्रेसिडेंसी के गवर्नर थे। अब उसके बाद ही क्या होता है, जब धीरे धीरे परिस्थितियाँ ऐसे विद्यमान होने लगती हैं तो क्या किया जाता है कि 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है। पहला लग, पहला लिखित कानून के रूप में देखा जाता है उसे।
जब 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है, उस एक्ट के तहत क्या किया जाता है कि बंगाल, मद्रास और बम्बई तीन प्रेसिडेंसियां जो थीं, तो उसे जैसे कि मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसियां जो हैं वो बंगाल के मतलब अर्थात कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया जाता है। आप उस जो बंग, जो गवर्नर थे अब उसे बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। ये हुआ हमारा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। अब उसके साथ ही क्या होता है कि फिर एक बंदोबस्त कानून होता आता है 1781 में, तो क्या होता है 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को भी दूर करता है। अब हम लोग देखते हैं 1813 का चार्टर एक्ट। 1813 का चार्टर एक्ट आता है तो 1813 का चार्टर एक्ट के तहत क्या होता है, मुख्य बात यह थी कि जो उसमें कंपनी का एक, एक अधिकार दिया गया था। हमने यह भी बताया जब British East India company Bharat आई थी तो वो क्या हुआ था, एक अधिकार लेकर आई थी, उसके पास एक अधिकार थे किसके साथ, भारत से व्यापार करने के साथ। तो वो क्या हुआ अठारह सौ तैंतीस के अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के तहत वो एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, सिर्फ उसका एकाधिकार जो था चाय और चीन के साथ बना रहा। तो यह हुआ हमारा 1813 में एक प्रावधान था। और उसके साथ ही यह भी कहा गया कि अब अठारह सौ तेरह के बाद 1833 का चार्टर एक्ट आता है जो भी हम पढ़ रहे थे। तो हमने क्या कहा कि भारत केंद्रीकरण का उदाहरण, तो भारत का गवर्नर जनरल जो था, मतलब कि केंद्रीकरण में क्या होता है, पूरी शक्ति केंद्र के अंतर्गत। तो क्या हुआ कि भारत के गवर्नर जनरल पद की अवधारणा, मतलब कि यहाँ पर जो बंगाल के गवर्नर जनरल जो थे उनके अंतर्गत पूरी शक्तियाँ विद्यमान थीं। अब उन्हें क्या किया गया, बंगाल बंगाल के गवर्नर जनरल का पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो, तो वहाँ पर क्या आती है, भारत के गवर्नर जनरल की अवधारणा थी कब, 1833 का चार्टर के तहत, जिसके प्रथम गवर्नर जनरल थे भारत के लॉर्ड विलियम बेंटिक। अब ये होता है कि अब यह इसमें यह भी कहा गया कि जिस अठारह सौ तैंतीस अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के तहत कि एकाधिकार शक्तियाँ क्या थी, चाय और चीन पर सिर्फ बनी हुई थी। तो लेकिन अब इस 1833 के चार्टर एक्ट के तहत पूर्णतः एकाधिकार समाप्त कर दिया गया। और गवर्नर जनरल जो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक प्रथम गवर्नर जनरल थे। तब भारत के गवर्नर जनरल बनने के पहले जितने भी कानून थे उस कानून को हम लोग नियामक कानून कहते हैं। लेकिन जब गवर्नर जनरल बनने के बाद जितने भी कानून बनते हैं, जितनी भी विधियां बनती हैं, उसे हम एक्ट या अधिनियम कहते हैं। अब इसमें क्या थे, इस एक्ट का उद्देश्य था इतना दो पॉइंट, लेकिन अब इसके अलग-अलग प्रावधान भी थे। क्या प्रावधान थे इसमें, गवर्नर जनरल को पूरे देश के लिए बजट, मतलब कि क्या, और इसके साथ ही गवर्नर जनरल में नागरिक और सैन्य शक्तियां विद्यमान हो गई। क्या जब केंद्रीकरण दिया गया तो केंद्रीकरण में क्या कि पूरी शक्तियां क्या हो गया, एक केंद्र के हाथों सौंप दी गई। तो इसके मतलब कि गवर्नर जनरल के हाथों क्या हुआ, नागरिक और सैन्य शक्तियां विद्यमान, नागरिक और नागरिक और नागरिक और सैन्य शक्तियां विद्यमान हो गई, सैन्य शक्तियां विद्यमान। मतलब कि इसके अंतर्गत क्या हुआ, नागरिक की भी शक्तियां उपस्थित थी और सैन्य की शक्तियां भी इसके अंतर्गत उपस्थित थी। अब उसके साथ ही अब यहाँ पर क्या होता है, गवर्नर जनरल पूरे देश के लिए क्या हुआ, बजट प्रस्तुत कर सकते हैं। अब क्या था, गवर्नर जनरल क्या करते थे, पूरे देश के लिए क्या करते थे, बजट प्रस्तुत करते थे। अब उसके साथ ही सिविल सेवा में खुली प्रतियोगिता। अब क्या हो, पहले क्या इससे क्या था कि सिविल सेवा में क्या थी, जो सिविल सर्विस थी उसमें क्या की गई, आप लोग जो अभी समय की तैयारी कर रहे हैं तो उस समय क्या थी, तो क्या कि खुली प्रतियोगिता का अवधारणा सामने आई। अब उसके सामने, अब उसके बाद पदों का आवंटन योग्यता के अनुसार, जैसे कि East India Company, British East India Company, E I C East India Company कहते हैं हम लोग। जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, सॉरी, क्या होता है, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में क्या होता है कि लोगों का जो पद था वो किसी एक ऐसे व्यक्ति को दिया जाता था जिसके पास उसके पास गुण न थे, भले से जन्म के आधार पर, चाहे हम लोग कह सकते हैं कि एक जन, जन्म के आधार पर, देश के आधार पर, लिंग के आधार पर, जाति के आधार पर पदों का आवंटन किया जाता था। लेकिन इस एक्ट में यह भी लाया गया कि किसी व्यक्ति को पदों का आवंटन क्या किया जाएगा, जन्म, लिंग या जाति के आधार पर न देकर हम लोग क्या करेंगे, योग्यता के आधार पर देंगे। क्या करेंगे, योग्यता के आधार पर देंगे। इस एक्ट को लाया गया। लेकिन जब इस एक्ट को लाया गया तो इस एक्ट के, के लिए क्या हुआ कि वो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या किया, बोर्ड ऑफ कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या किया, इसे इसका विरोध जारी किया और जिसकी वजह से इस एक्ट को खारिज कर दिया गया। अब इसके साथ ही और अगला प्रावधान यह था दास प्रथा पर विधि का निर्माण। ये पहली बार हुआ कि दास की स्वतंत्रता, दास की एक उसकी पीड़ा को समझते हुए एक मनुष्य होने के नाते उसके भी कुछ मानवाधिकार होते हैं, एक उसकी स्वतंत्रता होती है, कुछ निजता के अधिकार होते हैं। उस चीज़ को देखते हुए एक कानून बनाया गया जिसे हम लोग कहते हैं दास प्रथा, दास प्रथा, दास प्रथा पर विधि का निर्माण। अब उसके साथ ही अब उसके बाद क्या होता है, तथा यह भी कहा विधि का निर्माण किया गया तथा और भी दास प्रथा, दास को, दास प्रथा, दास को अवैध घोषित, अवैध घोषणा, जो दास प्रथा थी उसे अवैध घोष, अवैध घोषित कर दिया गया। दास प्रथा जो थी क्या, क्या कर दिया गया, अवैध। जो दास को, जो दास को अवैध घोषित कर दिया गया। जो दास जो थे वो क्या थे, अवैध घोषित कर दिया गया। अब उसके साथ ही अवैध मीन्स होता है गैर कानूनी, अवैध घोषित मीन्स क्या होता है? गैर कानूनी। कानूनी नहीं क्या है, क्या है? गैर कानूनी है, इसे कानूनी रूप से मान्यता नहीं है। अब इस, अब इसके बाद क्या हुआ कि एक विधि आयोग का गठन किया गया। विधि आयोग का गठन किया गया किसकी अध्यक्षता में? लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में। तो ये हमारा कहता है चार्टर एक्ट। मुख्य बात यह है, इसमें जो थी मुख्य मुख्य बातें थी, क्योंकि यहीं से क्या होता है, हम लोग कहते हैं कि भारत की जो थी, जो संविधान की रूपरेखा जो थी, यहीं से एक क्या होती है, एक बदलाव की रूपरेखा चेंज, बदलाव आती है। देख रहे हैं जाति का आधार भेदभाव न करना, दास प्रथा का अवैध घोषित करना, विधि आयोग का गठन, केंद्रीकरण, एकाधिकार समाप्त। अब हम लोग कहते हैं कि जो यहाँ पर क्या होता था, ब्रिटिश देखिए क्या थी, एक ब्रिटिश सरकार थी, ब्रिटिश सरकार थी जिसे हम ब्रिटिश गवर्नमेंट कहते हैं, ब्रिटिश सरकार। और एक था क्या, East India Company, East India Company, British East India Company थी। तो क्या था कि अभी क्या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा ही शासन किया जा रहा था, लेकिन किसके अंतर्गत, सर, किसके द्वारा भी कर सकते हैं, कानूनी सब तो ब्रिटिश सरकार बना रही थी, लेकिन शासन कौन कर रहा था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो यहाँ तक ये तो समझ में आया, ये थे हमारे मुख्य बातें अठारह सौ तैंतीस चार्टर एक्ट। अब हमारा, हमारा एक चार्टर एक्ट आता है, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। क्या कहता है अठारह सौ चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन? तो इस अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट लिखना हो तो लिख लीजिए, और जो भी डाउट हो उस चीज़ को कमेंट कीजिए, आपका जवाब कमेंट बॉक्स में प्राप्त किया जाएगा। इसको पेन और कॉपी पर कॉपी पर से नोट कर लीजिए।